नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूंगा आपके कुछ सवालों के जवाब। पहला सवाल जो मैं ले रहा हूं ये पूछा है श्री कृष्णा काटे ने, और आपने कहा है कि आपके portfolio में है Mirae Asset large and mid cap fund और Mirae Asset mid cap fund. पिछले साढ़े चार साल से आप इन्वेस्टेड हैं इन schemes में और आपका कहना है कि लास्ट वन ईयर से ये schemes अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही हैं, अब क्या करना चाहिए? तो ये बात सही है कि यदि आप कंपेयर करेंगे इन schemes को आ, दूसरे schemes जो इस कैटेगरी में हैं उनके साथ या बेंचमार्क के साथ में, तो schemes की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नहीं रही है। लेकिन क्योंकि आप काफ़ी समय से इनमें इन्वेस्टेड हैं तो मेरी राय ये है कि कुछ समय आपको और यहाँ पर इन्वेस्टेड रहना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि इन schemes की परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है आशुतोष दुदानी ने। आशुतोष जी, आपने कहा है कि आप फिलहाल पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में 5000 पर मंथ की एसआईपी कर रहे हैं और कुछ schemes आपने और सेलेक्ट की हैं, उनके नाम आपने बताए हैं और आप जानना चाहते हैं कि ये schemes कैसी रहेंगी एसआईपी के लिए, तो मेरी राय आप इन पर जानना चाहते हैं। तो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड के अलावा आपने चुनी है Tata small cap fund, JM value fund, ICICI Prudential Nifty 200 momentum 30 index fund, Motilal Oswal mid cap fund, Tata Nifty mid cap 150 momentum 50 index fund, UTI Nifty 500 value 50 index fund और Nippon India multi cap fund. तो आ, पहली बात तो यह है कि आठ schemes लेने का सजेशन मैं आपको नहीं दूंगा, इसकी जगह schemes कम करनी चाहिए। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड आपके पास ऑलरेडी है, यानी कि लार्ज कैप मिड कैप में आपका investment हो रहा है। एक स्मॉल कैप फंड ऐड किया जा सकता है, तो आपने चुना है टाटा स्मॉल कैप फंड, इस फंड में आप एसआईपी कर सकते हैं। साथ ही जेएम वैल्यू फंड, एक वैल्यू कैटेगरी का फंड, ये भी आप रख सकते हैं अपने portfolio में। और मिड कैप में Motilal Oswal mid cap fund आपने चुना है, ये भी फंड अच्छा है। तो आ, इसके अलावा आपने एक फैक्टर इन्वेस्टिंग या जिसे जिसे हम स्मार्ट बीटा फंड कहते हैं, ऐसा मिड कैप फंड भी चुना है। मैं कहूँगा कि आप फिलहाल बहुत सारे फंड मत लीजिए। Parag Parikh flexi cap fund, Tata small cap fund, JM value fund और Motilal Oswal mid cap fund, ये फंड्स काफ़ी रहेंगे। इसके अलावा यदि आपको फैक्टर इन्वेस्टिंग में इंटरेस्ट है तो UTI Nifty 500 value 50 index fund भी आप कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको फैक्टर इन्वेस्टिंग में इंटरेस्ट है तो आप Tata Nifty mid cap 150 momentum 50 index सिर्फ ये फंड आप रखिए अपने portfolio में। बाकी schemes यदि आप इस वक्त ऐड ना करें तो मेरे हिसाब से ये उचित होगा। बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है निरुपमा दास ने। निरुपमा जी, आपने बताया कि आपकी एज है 65 इयर्स और आप जानना चाहती हैं कि किस फंड में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आपने ये नहीं बताया कि कितना अमाउंट आपको इन्वेस्ट करना है, कितने समय के लिए करना है, क्या आपको लमसम में इन्वेस्ट करना है या आप एसआईपी करना चाहती हैं। लेकिन इन जनरल, हालांकि 65 इयर्स की एज बहुत ज़्यादा एज नहीं है, लेकिन डिपेंड करता है कि क्या कोई आपकी एक्टिव इनकम है या फिर जो पैसे आपके पास हैं आपने जमा किए हुए हैं उनमें से आपको इन्वेस्ट करना है। एक फंड मैं आपको बताता हूं, ICICI Prudential asset allocator fund of fund. ये एक असेट एलोकेटर फंड है, यानी कि इक्विटी, डेट और गोल्ड में ये इन्वेस्ट करता है और यहाँ पर आपको रिटर्न्स एफडी के मुकाबले बेहतर आ, मिल सकते हैं और साथ ही यहाँ पर रिस्क भी प्योर इक्विटी फंड के मुकाबले कम है और मल्टीपल एसेट्स में investment हो रहा है तो आपको डाइवर्सिफिकेशन का भी यहाँ पर बेनिफिट मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से ये फंड आपके लिए उचित रहेगा। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है सुजीत प्रस्ती ने। सुजीत जी, आपने बताया है कि आ, आपने कुछ फंड्स में इन्वेस्ट किया हुआ है और यहाँ से आप एसडब्ल्यूपी करना चाहते हैं। आपके पास है UTI balance advantage fund, UTI large cap fund, ICICI Prudential asset allocator fund of fund और HDFC balance advantage fund. अब आप कह रहे हैं कि एक फंड आप और ऐड करना चाहते हैं, ICICI Prudential debt and equity fund. तो मेरे हिसाब से आपको और फंड ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास ऑलरेडी चार फंड्स हैं और ये डिपेंड करता है कि आपको एसडब्ल्यूपी कब शुरू करनी है। अगर आपके पास टाइम है कुछ साल का और उसके बाद आप विड्रॉल शुरू करना चाहते हैं तो इन फंड्स में बने रह सकते हैं, और यदि इमीडिएटली आपको विड्रॉल शुरू करने हैं तो ऐसे में आपको थोड़ा सा इक्विटी का एक्सपोजर और कम करना चाहिए। जैसे कि यूटीआई लार्ज कैप फंड आपके पास है, ये प्योर एक लार्ज कैप इक्विटी फंड है। आ, इसके बजाय यदि आप हाइब्रिड फंड्स रखेंगे portfolio में तो बेहतर होगा। ICICI Prudential asset allocator fund of fund, ये फंड भी अच्छा है एसडब्ल्यूपी के लिए। HDFC balance advantage fund भी अच्छा है। तो मेरे हिसाब से आप इन्हीं फंड में अगर अमाउंट को और बढ़ा लें तो बेहतर होगा। नया फंड आपको ऐड करने की सलाह मैं यहाँ पर नहीं दे रहा हूँ। अब लेते हैं आज आखिरी सवाल जो पूछा अजीत शाह ने। अजीत, आपने बताया है कि आपका investment है SBI large and mid cap fund में six thousand rupees per month के आप एसआईपी कर रहे हैं। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में five thousand rupees per month, HDFC mid cap opportunities fund में फाइव थाउजेंड और एसबीआई ऑटोमेटिव अपॉर्चुनिटीज फंड में फाइव थाउजेंड की आप एसआईपी कर रहे हैं।
अब आपको फाइव थाउज़ेंड की एसआईपी और बढ़ानी है और आप जानना चाहते हैं कि ऐसे में फार्मा फंड कैसा रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। आपका नज़रिया है 10 से 15 साल का। देखिए, यदि आप लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हो तो आपको डाइवर्सिफाइड फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। थीमेटिक फंड या सेक्टोरल फंड एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो किसी वक्त पर कोई सेक्टर करेगा तो अलग टाइम पर अलग थीम या अलग सेक्टर बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। तो यानी कि थीम्स और सेक्टर्स जो होते हैं वो रोटेट करते रहते हैं। मैंने कुछ समय पहले जी बिजनेस पर भी एक ऐसा शो किया था कि कोर एंड सैटेलाइट portfolio कैसा बनाया जाए, और मैं अपने यहाँ पर यूट्यूब पर भी जल्दी ही एक video बनाऊंगा। तो आइडियली किसी भी इन्वेस्टर को एक कोर एंड सैटेलाइट portfolio बनाना चाहिए। कोर portfolio यानी कि जो कि लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्ट करेंगे, और इसमें डाइवर्सिफाइड फंड जैसे large cap, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap, इस तरह के फंड्स हो सकते हैं। और सैटेलाइट portfolio में आप थीमेटिक और सेक्टोरल फंड को इंक्लूड कर सकते हैं। तो आइडियली आपका 80% या 70% investment कोर portfolio में हो सकता है और 30% 20% सैटेलाइट portfolio में आप रख सकते हैं। तो कोर portfolio में आप एसआईपी के जरिए लॉन्ग टर्म के लिए investment करते रहें और सैटेलाइट portfolio में आपको समय-समय पर बदलाव करने पड़ेंगे, क्योंकि सेक्टर्स और थीम रोटेट करती रहती हैं। कभी एक सेक्टर अच्छा परफॉर्म करता है तो कभी दूसरा सेक्टर। तो ऐसे में एसआईपी करने के बजाय यदि आप लमसम में इन्वेस्ट करें, कुछ समय के लिए इन्वेस्टेड रहें और जैसे वो थीम प्ले आउट हो जाए फिर आप वहां से एग्जिट कर लें। तो एक तो जैसे आपने ऑलरेडी एक थीमेटिक फंड में इन्वेस्ट किया हुआ है SBI automotive opportunities fund, मैं तो कहूंगा कि इसमें भी आपको एसआईपी रोक देनी चाहिए। और दूसरा सवाल जो आपका है कि क्या आपको फार्मा फंड में एसआईपी करनी चाहिए, तो मेरी राय है नहीं। आपके portfolio में स्मॉल कैप फंड नहीं है, आप एक स्मॉल कैप फंड ऐड कर सकते हैं और इसके लिए Nippon India small cap fund एक सही चॉइस हो सकती है। तो स्मॉल कैप फंड को आप ऐड करें एसआईपी के लिए। और साथ ही आपको एक फंड और ऐड करना है, क्योंकि मैंने आपको एक फंड में एसआईपी रोकने की सलाह दी है, तो यदि एक फंड और ऐड करना है तो एक मल्टी कैप फंड ऐड किया जा सकता है। आप कोटक मल्टी कैप फंड को कंसिडर कर सकते हैं। तो flexi cap fund, mid cap fund, small cap fund और एक मल्टी कैप फंड, इस तरह से आप चार फंड्स अपने portfolio में रखें, इनमें एसआईपी करें। और थीमेटिक और सेक्टरल फंड, चाहे वो फार्मा फंड की बात हो या फिर ऑटोमोटिव अपॉर्चुनिटीज फंड की, इन फंड में एक छोटा अमाउंट लमसम इन्वेस्ट करके छोड़ दें और फिर दो तीन साल के बाद में आपको शायद ज़रूरत पड़ेगी कि आप किसी और सेक्टर में मूव करना चाहें, तब उस वक्त पर आप portfolio में बदलाव कर सकते हैं। तो आज इस video में मैंने आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर दिए और मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आपके जो भी सवाल या सुझाव हों आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अगले video में फिर किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ या आपके सवालों के जवाब के साथ आपसे मुलाकात होगी। Thank you, जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।